किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल D Farming में। इस वीडियो में हम गोठड़ा माता की भविष्यवाणी 2022 के बारे में बात करेंगे। मध्य प्रदेश के उज्जैन जिले के एक छोटे से गांव गोठड़ा नामक, जहां पर हर साल चैत्र नवरात्रि के आखिरी दिन एक भविष्यवाणी होती है, जिसमें अगले एक साल में जो घटनाएं घटित होने वाली है, जैसे कि कई फसलों के भाव, मौसम संबंधी जानकारियाँ, बीमारियाँ आदि के बारे में जानकारी दी जाती है। यहाँ पर जो भविष्यवाणी होती है वो पूरी तरह से सटीक साबित होती है। कई श्रद्धालु इस पर भरोसा करते हैं और कई श्रद्धालुओं की इस पर आस्था है। जैसा कि आज 10 अप्रैल का दिन है, आज वहाँ पर भविष्यवाणी हो चुकी है। भविष्यवाणी में आगे क्या-क्या बताया गया है, पूरे साल भर का विवरण मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आप भी भविष्यवाणी पर भरोसा करते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। जो किसान हमारे चैनल पर नए हो, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आगे भी आपको इसी प्रकार की जानकारियाँ मिलती रहे। किसान भाइयों, गोठड़ा माता के यहाँ पर आज भविष्यवाणी हो गई है, जिसमें अगले एक साल में जो घटनाएं घटित होने वाली है उसके बारे में बताया गया है। गोठड़ा माता की भविष्यवाणी के अनुसार आगे आने वाले समय जैसे कि सावन भादवा में बीमारियों का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकता है। इन दोनों महीनों में बीमारियां तेज़ी से बढ़ सकती है। इसके अलावा मौसम के बारे में बात करें तो इस साल ज़ोरदार बारिश होने का अनुमान है। साथ ही सावन महीने में थोड़ी कम बरसात बताई गई है और पूरे साल भर अच्छी बारिश और अच्छा मौसम किसानों को मिलेगा। इसके अलावा लहसुन और प्याज के भाव को लेकर भी वहां पर भविष्यवाणी हुई है। गोठड़ा माता की यहाँ पर भविष्यवाणी हुई है कि जो लहसुन और प्याज है उसके भाव में ज़ोरदार तेज़ी किसानों को मिलने वाली है और इन दोनों का भाव इतना आएगा कि किसान भ्रमित हो जाएंगे। यानी कि लहसुन और प्याज में भविष्यवाणी के अनुसार ज़ोरदार तेज़ी देखने को मिलेगी। किसान भाइयों, ये थी गोठड़ा माता की भविष्यवाणी। अगर आप भी वीडियो पर भरोसा करते हैं तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर ज़रूर करें किसान साथियों के साथ, ताकि उनको भी इस भविष्यवाणी के बारे में जानकारी मिल पाए। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।